जय माता दी प्रभु जी। आप सबका स्वागत करता हूँ लाल किताब के प्रोग्राम में और शुरू करते हैं गुरुदेव को प्रणाम करने से और गुरुदेव की वंदना करने से। गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरु साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। तो दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे सूर्यदेव खाना नंबर तीन में क्या असर करते हैं, क्या फल देते हैं और उनके उपाय किस तरह से हम कर सकते हैं। दोस्तों, लाल किताब में तीसरे घर में बैठे हुए सूर्य को दौलत का राजा कहा गया है। ऐसा व्यक्ति अपनी मेहनत से खुद कमा कर खाने वाला होता है, क्योंकि तीसरा घर मंगल का है। आमतौर पर तीसरे घर में सूर्य होने पर चंद्र का फल शुभ रहता है। मंगलबद्ध होते हुए भी यहाँ पर अपना बुरा प्रभाव नहीं देता। शुक्र ग्रह भी अच्छा फल देते हैं। तीसरे घर में सूर्य होने पर ऐसे व्यक्ति को ज्योतिष में रुचि रहती है और वह अगर ज्योतिष का ज्ञान प्राप्त करना चाहे तो ये उसके लिए शुभ फल ही देता है। सूर्यदेव तीसरे घर में व्यक्ति का चरित्र अच्छा ना हो तो ये उसके भाग्य को पूरी तरह नष्ट कर देगा, यानी ये इसका उपाय बन जाता है। जो हमारे परहेज या होते हैं वही हमारे उपाय होते हैं। तो ऐसे व्यक्ति को अपना चरित्र अच्छा रखना है तो उसका सब कुछ अच्छा खुद ब खुद हो जाएगा। Surya khana number 3 के समय यदि चंद्रमा शुभ हालत में हो, यानी चंद्रमा दूसरे या चौथे घर में हो, तो माता के लिए और चंद्र की दूसरी चीज़ों के लिए इसका फल शुभ रहता है और आर्थिक स्थिति पर भी इसका अच्छा असर पड़ता है। ऐसा व्यक्ति अपनी आयु के आखिरी हिस्से में धनवान हो जाता है, यानी आयु के आखिरी हिस्से में अमीर हो जाता है। सूर्यदेव 3 के समय यदि खाना नंबर 9 में अशुभ ग्रह हो, यानी सूर्यदेव के शत्रु ग्रह हों, तो ऐसे व्यक्ति के पिता और दादा की आर्थिक स्थिति निर्धनता में गुजरती है। सूर्यदेव 3 के समय चंद्रमा अशुभ हालत में हो, यानी 12वें में हो, 8वें में हो, तो ऐसे व्यक्ति के यहाँ दिन दहाड़े दौलत की चोरी होने का भी खतरा रहता है। तो दोस्तों, ये थे सूर्यदेव खाना नंबर 3 में क्या फल देंगे, किस तरह के असर करते हैं। तो अब इनके उपायों की बात करते हैं। ज़्यादा उपाय नहीं है इनके, वही सावधानियां हैं। पहली सावधानी है मंदे कार्यों से बचते रहना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को मंदे कार्यों में शामिल नहीं होना चाहिए। दूसरा उपाय बड़ा सिंपल है, ऐसे व्यक्ति को अपनी माता का आशीर्वाद लेते रहना चाहिए। माता का आशीर्वाद हर किसी को लेते रहना चाहिए। माता चंद्रदेव होती हैं, तो चंद्रमा अच्छा करना है तो माता का आशीर्वाद लेते रहो।
अगली भी सावधानी है कि ऐसे व्यक्ति को अपने चाल चलन को अच्छा रखना चाहिए, शुक्रदेव अच्छा फल देंगे। नेक्स्ट उपाय है चावल और दूध का दान करते रहना चाहिए। और नौवें और ग्यारहवें घर में ये उपाय बनता है सूर्यदेव तीसरे घर में। नौवें और ग्यारहवें घर में यदि कोई मंदा ग्रह है तो उस ग्रह की वस्तुएं दान करते रहना चाहिए। तो दोस्तों, इस तरह से हमने सूर्यदेव तीसरे घर के फल और उपायों की चर्चा की। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों को मदद करेगी। इसी प्रकार से हम अगली वीडियोज़ में मिलते रहेंगे। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय माता दी।